नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं jp vlognary YouTube channel और इस वीडियो में हम देखेंगे कि गूगल ने अभी अभी नया एक फ़ीचर लॉन्च किया है जिसकी मदद से आप अपना विजिटिंग कार्ड जो है वो ऑनलाइन देख सकते हैं डायरेक्टली ऑन गूगल सर्च। तो चलिए देख लेते हैं ये कैसा है और इसका जो डिज़ाइन है वो कैसा दिखता है गूगल पे सर्च करने के बाद, वो भी देखेंगे। फिर इसके बाद इसका एक general how to make it मैं बताऊंगा कि कैसे करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। सबसे पहले आपको तो आपको एक ब्राउज़र खोलना पड़ेगा, उसके अंदर आपको आपका जीमेल आईडी से लॉगिन करना पड़ेगा। लॉगिन करने के बाद गूगल सर्च में आपका नेम टाइप कीजिए एज it is, ठीक है। तो अभी मेरा चैनल का नाम है jp vlognary, ठीक है। तो मैं यहाँ पे गूगल सर्च में वही टाइप करने वाला हूँ। अभी आप देख सकते हो कि मैंने गूगल सर्च में मेरा नाम टाइप कर दिया है और कुछ रिजल्ट्स आए हुए हैं। ये जो मेरा चैनल है उसके वीडियोस है, ये आप देख सकते हो। तो ठीक है, इसके बाद फर्स्ट जो रिज़ल्ट है सर्च रिज़ल्ट, तो उसमें आपको दिखाई दे रहा होगा add yourself to Google search, ठीक है। तो कुछ डिटेल्स है, share the basics about yourself and your work और express yourself more fully by letting your passions and hobbies shine. तो ये आपको एक visiting card, virtual visiting card जिसे हम कह सकते हैं, वो बनाने में आपको हेल्प करेगी। गूगल ने ये फीचर ट्यूसडे को लॉन्च किया है और ये इंडिया में लॉन्च हो चुका है। तो आप इसकी मदद से एक virtual vising card बना सकते हो जिसमें आपको आपका नाम दिखेगा, आपका थोड़ा सा बेसिक डिटेल्स दिखेगा। बेसिक डिटेल्स यानी आपका इंट्रोडक्शन होगा कि आप क्या करते हो। फिर इसके बाद आपकी वेबसाइट की लिंक वहाँ पे मौजूद हो सकती है और उसके बाद सोशल मीडियाज़ के आपकी जो प्रोफाइल्स है उसके भी लिंक्स आप इसमें डाल सकते हो। तो फॉर एग्जांपल के तौर पे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे अभी व्यू एग्जांपल पे, देखते हैं क्या है, ठीक है। तो ये एक एग्जांपल है, तो ऐसा आपका विजिटिंग कार्ड दिखाई देगा। ओके, तो यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है, आ, नाम दिया हुआ है, उनका डेजिग्नेशन दिया हुआ है, जहाँ पे वो काम करते हैं, एजुकेशन, होम टाउन, और उनका जो वेबसाइट का लिंक है W W W dot example dot com. अब ये एग्जाम्पल हो सकता है, ये ट्रूली एक पब्लिक विजिटिंग कार्ड नहीं हो सकता, ये फॉर एग्जांपल हो सकता है, I don't know exactly, ठीक है। फिर इसके बाद नीचे आपको तीन टैब्स दिखाई दे रहे हैं, जहाँ पे एक तो ईमेल का ऑप्शन है शायद फर्स्ट वाला, सेकंड ट्विटर का है और थर्ड इंस्टाग्राम का है। तो इसी तरीके से आप अपना एक पब्लिक विजिटिंग कार्ड बना सकते हो।
और अपने दोस्तों को या तो फिर अपने कलीग्स को बता सकते हो कि मेरा नाम as it is just type कर दीजिए गूगल में, आपको मेरा विजिटिंग कार्ड दिखाई दे देगा। ठीक है, तो इसकी मदद से आपको फिज़िकली जो हम पहले कार्ड्स देते थे लोगों को कि ये लो भैया हमारा ये विजिटिंग कार्ड है, इसमें आपको फ़ोन नंबर, जीमेल आईडी वगैरह वगैरह सब मिल जाएगा, तो ये अभी करने की ज़रूरत नहीं है। ये फ़ीचर अच्छा लगता है, मतलब काफ़ी हद तक ये फ़ीचर मुझे अच्छा लगा, अपीलिंग लगा एक्चुअली कहा जाए तो। तो इसे हम कैसे बनाएं, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, तो इसे हम कैसे बनाएं। तो इसे बनाने के लिए आपको गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना होगा। इसके बाद आपको आपकी डिटेल्स फिल इन करने होंगे। फिर इसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन के लिए आपका फ़ोन नंबर यूज़ करना पड़ेगा। ये फ़ोन नंबर आप वन टाइम यूज़ कर सकते हो एक प्रोफाइल के लिए, ऐसा गूगल के इंफॉर्मेशन सेक्शन में था। अभी मेरे को एग्जैक्टली पता नहीं कि क्या है कैसे है, तो इसे मैंने यूज़ तो किया नहीं है अभी तक और शायद नहीं करूँगा, अदरवाइज़ कर भी लूँगा फ्यूचर इन फ्यूचर। तो मैं अभी फ़िलहाल के लिए गेट स्टार्टेड पे क्लिक करके देखते हैं कि क्या होता है। पर सबसे पहले बात आपको आपका जीमेल आईडी लॉग्ड इन करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप सर्च कीजिए अपना नेम इनसाइड गूगल, ठीक है, इन गूगल सर्च, तो ही आपको ये दिखेगा, अदरवाइज़ ये चीज़ नहीं दिखेगी आपको। ये जो फर्स्ट वाला सर्च है add yourself to Google search, तो ये चीज़ तभी दिखाई देंगी जब आप लॉग्ड इन हो गए आपके जीमेल अकाउंट से। तो अभी देख लेते हैं यार कि गेट स्टार्टेड पे क्लिक करके क्या हमें देखने मिलता है। तो यहाँ पे ये बता रहे हैं create your public card, create a public profile जी। तो तो इसके लिए आपको अपना फ़ोन नंबर वेरीफाई करना पड़ेगा सबसे पहले तो। You need to verify unique phone number to create your card, मतलब ये पब्लिक कार्ड बनाने के लिए आपको एक फ़ोन नंबर यूज़ करना पड़ेगा और ये रजिस्टर हो जाएगा ये फ़ोन नंबर वो पब्लिक कार्ड पे, ठीक है। This won't be shown your public name, यहाँ पे एक बार पढ़ लेते हैं यार। You need to verify unique phone number to create your card. You can choose to display this or another number on your card later. मतलब आप चूज़ कर सकते हो कि आपका फ़ोन नंबर दिखाई दे या ना दे, ठीक है। This won't make your number public, मतलब अगर आप यहाँ पे वेरीफाई करते हो फ़ोन नंबर तो ये फ़ोन नंबर आपका पब्लिकली शो नहीं होगा, ठीक है। फिर उसके बाद बोलता है Google will verify this number with S M S or by exchanging your number and device information with your carrier, आपका जो सर्विस प्रोवाइडर है वो। If it belongs to this phone will verify occasionally so your account stays up to date. Any number verified on this phone will also be added to your account.
ठीक है, तो अभी not now पे क्लिक करते हैं और देख लेते हैं कि क्या क्या इन्फॉर्मेशन हमें फिल करना है। तो यहाँ पे वो कहते हैं when people search for you on Google, now you can show them what you care about most, including the hobbies you love, the creations you make and whatever else gets you excited to start the day. ठीक है, is this a business added to Google year? Okay, some features, name होगा, लोकेशन होगा, अबाउट सेक्शन होगा, ऑक्यूपेशन होगा जहाँ पे आप काम करते हो, वर्क। तो बेसिकली एक बायोडाटा कह सकते हैं आप, जो कि आपके लिए, जो कि दूसरों के लिए इम्पॉर्टेंट है अगर आप अगर कोई आपको कांटेक्ट करना चाहता है तो। तो वर्क सेक्शन में कहाँ पे आप काम कर रहे हैं वो, एजुकेशन में कहाँ से एजुकेशन किया, home town, then website, social profiles. Okay, तो these many are the social profiles where you can put in your link to the profile which you own, and it will be directed to this profile. When a visitor clicks on the link or something like that, it will be this only. ठीक है, फिर उसके बाद ईमेल आप ऐड कर सकते हो, फिर सोशल प्रोफाइल ये तो हो गया, फिर फ़ोन नंबर ऐड कर सकते हो। ठीक है, तो इस तरीके से आप लोग इंफॉर्मेशन एंटर कर सकते हो एंड then preview पे क्लिक कीजिए, आपको प्रीव्यू दिखाई देगा आपके virtual vising card का, और इसे आप बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं। फ़िलहाल के लिए मैं कुछ ये अभी बनाऊंगा नहीं, इसकी मुझे अभी ज़रूरत तो नहीं है, शायद मेरा चैनल इतना भी बड़ा नहीं है कि मुझे एक विजिटिंग कार्ड लगे, तो शायद अभी के स्टेज के लिए शायद मैं ये नहीं बनाऊंगा। आ, सोचेंगे फ्यूचर में, इन केस बना भी लेंगे तो बना लेंगे यार, कोई दिक्कत नहीं। ठीक है, तो तो गाइज़ बस यही इन्फॉर्मेशन था जो मैं आप लोगों को देना चाहता था, और I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और इन केस आपके माइंड में कुछ क्वेश्चंस है regarding this topic, then you can ask me, आप कमेंट सेक्शन में आप अपना क्वेश्चन डाल सकते हो। तो that's it guys from this video, thanks for watching and have a nice day.